Kick.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. पिछली वीडियो के अंदर हमने fertilization के टॉपिक को डिटेल में स्टडी किया था। fertilization का मतलब होता है fusion of sperm and ovum, और उनके मिलने से जो एक सेल हमें मिलती है वो होती है जाइगोट। जाइगोट आपकी सिंगल सेल स्टेज होती है, ठीक है। उसके बाद जो आगे हमें देखने को मिलता है उसके बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। तो देखिए, नेक्स्ट एक टर्म है आपके पास क्लीवेज। क्लीवेज क्या होता है? The process of sub division of fertilized ovum into smaller cells. अब जो ओवम फर्टिलाइज हो चुका है उसका छोटी छोटी सेल्स के अंदर डिवाइड होना, उसको हम क्या बोलते हैं? क्लीवेज बोलते हैं। तो अब आगे की प्रोसेस को हम इस डायग्राम के थ्रू पढ़ते हैं। आपका ये जो डायग्राम है इसके अंदर आपके स्टेप्स हैं ओवुलेशन के, fertilization के और इम्प्लांटेशन के, ठीक है। तो ये डायग्राम किस चीज़ का है देखिए, ये आपका क्या है, यूट्रस है, ठीक है, ये आपका वेजाइना है और ये आपकी ओवरीज हैं दो, और ये आपकी क्या है, फेलोपियन ट्यूब्स हैं, ठीक है। ओवरीज के अंदर आपको दिखा रखा है कि ग्रेफियन फॉलिकल मैच्योर हो रहे हैं, ये फुली मैच्योर ग्रेफियन फॉलिकल है। अब इस फॉलिकल का ब्रेकडाउन होता है तो इसमें से एग बाहर रिलीज होता है, उस प्रोसेस को हम ओवुलेशन बोलते हैं, ठीक है। जब ये बाहर निकलता है तो, तो फेलोपियन ट्यूब का फिम्ब्रे पोर्शन है जो वो इस एग को रिसीव करता है, ठीक है। और इसको हम क्या बोलते हैं, अब अगर ये एग आपका आके यहाँ पे एम्पुला पोर्शन में फर्टिलाइज हो जाता है, ये आपको यहाँ पे fertilization की प्रोसेस दिखा रखी है, ठीक है। ये ओवम है आपका, यहाँ पे एक स्पर्म की एंट्री दिखा रखी है, इसको हम क्या बोलते हैं, fertilization, ठीक है। ये आपकी ampulla part of fallopian tube के अंदर देखने को मिलती है। उसके बाद इनके फ्यूज़न से क्या बनता है आपका, एम्पुला के अंदर ही जाइगोट की प्रोसेस, जाइगोट बनता है, जो कि क्या होता है, सिंगल सेल स्टेज होती है। और ये ओवुलेशन के ठीक 24 घंटे बाद हमें देखने को मिलता है, यानी जो fertilization की प्रोसेस है उसमें लगभग 24 घंटे लगते हैं और जाइगोट के बनने में, ठीक है। जाइगोट आपका यानी 24 आवर के अंदर बनता है। उसके बाद जाइगोट के अंदर अब आगे क्या होगा, डिवीज़न होगी, ठीक है। अब ये सिंगल सेल स्टेज थी, इसके बाद क्या होगा, टू सेल स्टेज आएगी, ठीक है। इस प्रोसेस में आगे कितने घंटे लगेंगे आपके, ये आपको दिखा रखा है टाइम पीरियड, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, पहले एक सेल थी, अब यहाँ पे दो सेल बन गई हैं, फिर दो सेल आपकी डिवाइड होंगी फोर सेल्स के अंदर, ठीक है। फोर सेल स्टेज आ गई आपकी, इसके अंदर कितना टाइम लगेगा, फोर्टी टू फिफ्टी आवर्स। उसके बाद हमें दिखा रखा है चार से कितनी सेल्स बनेंगी आपकी, आठ सेल्स बनेंगी, ठीक है।
ये देखिए धीरे धीरे जैसे जैसे सेल डिवीजन होता जाएगा आपका जो ये फर्टिलाइज्ड ओवम है ये आपका क्या होता जाएगा, फेलोपियन ट्यूब से होता हुआ यूट्रस की तरफ आ रहा है। उसके बाद देखिए एट सेल स्टेज आठ आपकी डिवाइड होंगी कितने के अंदर, सिक्सटीन सेल स्टेज के अंदर, ठीक है। और जैसे ही सिक्सटीन सेल बन जाएंगी उसको हम क्या बोलते हैं, morula बोलते हैं, ठीक है। तीन तीसरे दिन आपका morula क्या हो जाता है, बन जाता है। और थर्ड डे ये आपका morula बन जाएगा और फोर्थ डे आपका ये यूट्रस के अंदर एंटर कर जाएगा, ठीक है। ये हमें बता रखा है। आज हम पढ़ेंगे morula के बारे में डिटेल के अंदर, ठीक है। morula आपका क्या है, सिक्सटीन सेल स्टेज है, ठीक है। अब हम इस बुक के अंदर से इसको थोड़ा स्टडी करेंगे। देखिए क्या हमने पढ़ा है अभी तक। जाइगोट के बनने के बाद उसके अंदर क्या होता है, माइटोटिक डिवीजन देखने को मिलती है, ठीक है। जाइगोट के बाद टू सेल स्टेज हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। ये fertilization के लगभग तीस घंटे बाद हमें देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे ही टू सेल स्टेज हो जाएगी वो दोनों ही इक्वल होंगी, दोनों के अंदर साइटोप्लाज्म का जो वॉल्यूम है वो इक्वल होगा, क्रोमोसोम का जो नंबर है वो भी इक्वल होगा, ठीक है। उसके बाद टू सेल स्टेज से हमारी फोर सेल स्टेज आएगी, फोर से एट, एट से सिक्सटीन, ऐसे हमारी सेल स्टेज बनती रहेंगी, ठीक है। और जो सिक्सटीन सेल स्टेज है उसको हम morula बोलते हैं। और morula की जो शेप है वो किससे मिलती है आपकी, मलबेरी, ठीक है। मलबेरी की स्ट्रक्चर के जैसा आपको morula देखने को मिलता है, ठीक है। ये हमें बता रखा है। Morula after spending about three days in the uterine tubes, fallopian tube के अंदर ये लगभग आपका तीसरे दिन बन जाता है और फोर्थ डे आपका ये क्या करता है, इसके अंदर यूट्रस के अंदर एंटर करता है, ठीक है। फिर आपका सिक्सटीन से कितनी सेल स्टेज बनती है आपकी, सिक्सटी फोर, सोलह से फिर आगे आपकी चौंसठ सेल स्टेज बनेगी। और ये जो ट्रांसपोर्ट हो रहा है आपका एम्पुला से लेके यूट्रस तक, ये जो चीज़ें आ रही हैं आपकी, वो किससे होता है, ये एक स्लो प्रोसेस है, ठीक है। और ये किस प्रोसेस के थ्रू हो रही है, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन की हेल्प से हो रही है या फिर मूवमेंट ऑफ सीलियास की हेल्प से हो रही है, ठीक है। उसके बाद देखिए the central cell of the morula, इस morula के अंदर देखिए ये आपको जो स्ट्रक्चर दिखा रखी है, ये टू सेल स्टेज, ये फोर सेल स्टेज, ये आपकी क्या है morula, यानी सिक्सटीन सेल स्टेज, ये हमें सिक्सटीन सेल स्टेज दिखा रखा है। तो इसके अंदर अब हमें क्या बताया है कि जो इसकी सेंट्रल सेल्स हैं, जो ये बीच की सेल्स हैं morula की, इनको हम क्या बोलेंगे, इनर सेल मास बोलेंगे, क्योंकि यही जाके आगे क्या बनाएंगी, हमारा एम्ब्रियो बनाएंगी। और जो पेरिफेरल सेल्स हैं, यानी जो इसकी पेरिफेरी बाहर की तरफ जो सेल्स हैं, वो क्या बनाएंगी, आउटर सेल मास बनाएंगी, ठीक है, जो कि क्या करेगा, प्रोटेक्टिव और न्यूट्रिटिव मेम्ब्रेन बनेगी हमारे एम्ब्रियो की, ठीक है। ये हमें दो बातें यहाँ पे पढ़नी जरूरी हैं। तो जो हमारा morula है वो हमें पता है क्या है, सिक्सटीन सेल स्टेज का हमारा सेल का गुच्छा ये बन गया है जो कि मलबेरी से ये आपका रिजेंबल करता है और ये fertilization के तीन दिन बाद, ठीक है, तीन दिन बाद बन जाता है और फोर्थ डे हमारा ये यूट्रस के अंदर एंटर करता है। ये मेन बातें हो गई आपकी। और किस प्रोसेस के थ्रू ये एंटर करता है, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन या फिर सीलियाज की हेल्प से, ठीक है, प्रोसेस हमें पता चल गई। उसके बाद हमने इसके बारे में और क्या चीज़ें पढ़नी है कि जो इसकी सेंट्रल सेल्स हैं वो तो क्या बनाती हैं, एम्ब्रियो को बनाती हैं, और जो इसकी पेरिफेरल सेल्स हैं वो क्या बनाती हैं, मेम्ब्रेन्स बनाती हैं इस एम्ब्रियो को कवर करने वाली, जो कि इसको प्रोटेक्ट करके रखेंगी और न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेंगी। तो ये इसकी कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी morula के बारे में, यही सब चीज़ें आपने लिखनी है। तो आज की वीडियो के अंदर हम बस morula को ही डिस्कस करेंगे, आगे आने वाली वीडियोस के अंदर हम ब्लास्टोसिस्ट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। So thank you guys, I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहे और आपको गायनी के जो टॉपिक्स मैं करवा रही हूँ वो अच्छे से समझ आ रहे हैं। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।